नमस्ते फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है फिर से एक बार रीना जिंटियन कल्चर एंड वास्तु सास्त्र में आज बात करेगे महाशिवरात्री पर सुनी जाने वल अली कथा, हिरनी की कथा के बारे में एक बार पार्वती ने भगवान शिव संकर से पूछा ऐसा कौन सा स्रेष्ट तथा सरल वरत पूजन है जिससे मृत्यू लोग के प्राणी आपकी किर्पया सहजी प्राप्त कर लेते है सिव जी ने पार्वती को शिवरात्री के वरत का विधान बताया, ये है कथा सुनाई एक गाउं में एक सिकारी रहता था, पश्वो की हत्या करके वह अपने बच्चों का पालन करता था वह एक साहूर कार का रिणी था, लेकिन उसका रिण समय पर ने चुकाव पाता था क्रोध्व शाहुकार ने सिकारी को शिव मठ में बंदी बना लिया सैयोग से उस दिन शिवरात्री थी सिकारी ध्यान मग्ण होकर सिव संबंधी धार्मिक बाते सुनता रहा चतुरदशी को उसने शिवरात्री की कथा भी सुनी संध्या होते ही साहुकार ने उसे अपने पास बुलाया और रिण चुकाने के विशे में बात की सिकारी अगले दिन सारा रिण लोटा देने का वचन देकर बंधन से छूट गया अपनी दिन्चरिया की भाती वह जंगल में शिकार के लिए निकला लेकिन दिन भर बंधी ग्रह में रहने के कारण भूख प्यास से व्याकुल था शिकार करने के लिए वह एक तालाब के किनारे बेल वरक्ष पर बैट गया बेल वरक्ष के नीचे शिवलिंग था जो बिल पत्रों से ढखा हुआ था सिकारी को उसका पता नहीं चला पड़ाव बनाते समय उसने जो टहनिया तोड़ी वे सैयोग से सिवलिंग पर गिरी इस परकार दिन बर भूखे प्यासे सिकारी का वरत भी पूरा हो गया और सिवलिंग पर बेल पत्र भी चड़ गए एक पहर रातरी बीत जाने पर एक गरब वती हिरनी ताला पर पानी पीने के लिए पहुची सिकारी ने धनुष पर तीर चड़ा कर जो ही परतियंचा खीची मरगी बोली मैं गरब वती हूँ सिग्रही परशव करूँगी तुम एक साथ दो जीवों की हत्या करोगे जो ठीक नहीं है मैं अपने बच्चे को जन्म देकर सिग्रही तुमारे पास आ जाऊँगी तब तुम मुझे मार लेना सिकारी ने परतियंचा धिली कर दी और हिरनी जाडियों में लुप्त हो गई कुछी देर बाद एक हिरनी उधर से निकली सिकारी की प्रशंता का ठिकाना ने रहा समी पाने पर उसने धनुस पर बांड चड़ाया तब उसे देख हिरनी ने विनम्रता पूर्वक निविदन क्या हे पार थी मैं थोड़ी देर पहले ही रीतु से निर्वर्थ हुई हूँ कामातुर विररनी हूँ अपने प्रिये की खोज में भटक रही हूँ मैं अपने पती से मिलकर सिग्र ही तुम्हारे पास आजाऊंगी सिकारी ने उसे भी जाने दिया दो बार सिकार को खोकर उसका माथा ठनका वह चिंता में पड़ गया रातरी का आखरी पहर बीत रहा था तभी एक अन्यां हिर्णी अपने बच्चे के साथ उधर से निकली सिकारी के लिए यह सुर्णी मफसर था उसने धनुस पर तीर चड़ाने में देर न लगाई वह तीर छोड़ने ही वाला था कि हिर्णी बोली हे पार्थी मैं इस बच्चों के पिता के हवाले करके लोट आऊंगी इस समय मुझे मत मारना सिकारी हसा और बोला सामने आई सिकार को छोड़ दूँ मैं ऐसा मुर्क नहीं इससे पहले मैं दो बार अपना सिकार खो चुका हूँ मेरे बच्चे भूख प्यास से तड़प रहे होगे उत्तर में हिर्णी ने फिर कहा जैसे तुम्हें अपने बच्चों की ममता सता रही है ठीक वैसे ही मुझे भी इसलिए सिर्फ बच्चों के नाम पर मैं थोड़ी देर के लिए जीवन दान मांग रही हूँ हे पार्थी मेरा विश्वास कर मैं इन्हें इनके पिता के पास छोड़कर तुरंत लोटने की परतिग्या करती हूँ हिर्णी का दीन सवरप सुनकर शिकारी को उस पर दया आ गई उसने उस हिर्णी को भी जाने दिया सिकार के आभाव में बेल वरक्ष पर बैठा सिकारी बेल पत्र तोड तोड कर नीचे फैकता जा रहा था पोप फटने को हुई तो एक हस्ट पुस्ट म्रग उसी रास्ते पर आया सिकारी ने सोच लिया कि इसका सिकार वह अवश्य करेगा सिकार की तनी परती अंचा देखकर म्रग विनित स्वर में बोला है पार्थिवाई यदि तुमने मुझसे पूर्व आने वाली तीन हिर्णीयों तथा छोटे छोटे बच्चों को मार डाला है तो मुझे भी मानने में विलंब ने करो ताकि उनके व्योग में मुझे एक छण भी दुख ने सहना पड़े मैं उन हिर्णीयों का पती हूँ यदि तुमने उन्हें जीवन दान दिया है तो मुझे भी कुछ छण जीवन दान देने की किरपा करो मैं उनसे मिलकर तुम्हार म्रग की बात सुनते ही शिकारी के सामने पूरी रात का घटना चक्र घूम गया उसने सारी कथा म्रग को सुना दी तम्रग ने कहा मेरी तीनों पत्निया जिस परकार परतिग्या बद्ध होकर गई है मैं म्रत्यू से अपने धर्म का पालन नहीं कर पाएगी अत जैसे तुमने उन्हें जीवन विश्वास पात्र मानकर छोड़ा है वैसे ही मुझे भी जाने दो मैं उन सब के साथ तुम्हारे सामने सिक्र उपस्तित होता हूं उपवास रातरी जागरन तथा शिवलिंग पर बेल पत्र चड़ाने से शिकारी का हिंसक रदय निर्मल हो गया था उसमें भगवत शक्ति का वास हो गया था धनुश तता बान उसके हाथ से सहज ही छूट गए भगवान शिव की अनुकंपा से उसका हिंसक खरदय कारोनिक भावों से भर गया वह अपने अतीत के कर्मों को याद करके पश्चाताप की जवाला में जलने लगा थोड़ी ही देर मरग से परिवार शिकारी के समक्स उपस्तित हो गया ताकि वह उनका सिकार कर सके किन्तु जंगली पश्वों की ऐसी सत्यता साथपिकता एं सामोहीक प्रेम भावना देखकर सिकारी को बड़ी गलानी हुई उसके नीत्रू से आस्वों की जड़ी लग गई उस मरग परिवा को नय मारकर सिकारी ने अपनी कठोर हर्दय को जीवन हिंसा से हटा सदा के लिए कोमल एम दयालू बना लिया देव लोग से समस्त देव समाज बेस गटना को देख रहा था गटना की परिणती होते ही देवी देवताओं ने पुश्प वर्षा की तब सिकारी तता मरग परि की जए फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेर अवस्य करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद